सो हेलो दोस्तों, आज के इस नई वीडियो में आप सभी को बताएंगे कि आप अपने yt studio को Chrome Browser में कैसे Open कर सकते हो, वो भी Desktop Site में। जैसा कि दोस्तों कंप्यूटर, लैपटॉप, अदर प्लेटफॉर्म में आपका यूट्यूब चैनल Open होता है। तो दोस्तों वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे सेव कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों बताते हैं आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से कि आप अपने yt studio को Chrome Browser पे कैसे Open कर सकते हो। तो दोस्तों मेरे जान मेरे भाई, यदि आप एक न्यू यूट्यूब क्रिएटर हो तो ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी यूजफुल होने वाली है, काफ़ी इसमें आप लोगों को ज़्यादा नॉलेज मिलेगा। तो इस वीडियो को स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को अपने YouTube के एप्लीकेशन में आ जाना है, ठीक है। जैसे ही आप अपने YouTube के एप्लीकेशन में आओगे, वहाँ कोने में थ्री डॉट दिख रहा होगा, ठीक है। वहाँ थ्री डॉट पे आप जैसे ही क्लिक करोगे, आप लोगों को अपने चैनल का लिंक कॉपी करने का ऑप्शन आ जाएगा। वहाँ से आपकी आप, आपको अपने YouTube के चैनल की लिंक को कॉपी कर लेना है, ठीक। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप अपने चैनल की लिंक को कॉपी करेंगे, उसके बाद आप लोगों को आ जाना है Chrome Browser पर, ठीक है दोस्तों। जैसे ही आप अपनी Chrome Browser पे, मोबाइल के Chrome Browser पे आओगे, वहाँ पे आप लोगों को अपने YouTube का लिंक पेस्ट कर देना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद देन दोस्तों आप लोगों को सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे, कुछ थोड़ा सा प्रोसेसर लेगा दोस्तों, थोड़ा सा टाइम लगेगा। प्रोसेसर के बाद आपका yt studio Chrome Browser पे Open हो जाएगा, बट Desktop Site पे Open नहीं होगा दोस्तों, उसे आप लोगों को खुद से करना पड़ेगा। ऊपर कोने में थ्री डॉट दिख रहा होगा, ठीक है, वहाँ पे आप क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद नीचे Desktop Site का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे आप लोगों को फिर से क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों मेरे भाई वहाँ पे आप लोग क्लिक करोगे, आपका yt studio Chrome Browser पे Desktop Site पे Open हो जाएगा। बट दोस्तों ये फुल तरीके से Open नहीं होता है, ये एक तरीके से नॉर्मली Open होता है। दोस्तों जैसे ही ये Open हो जाएगा, वहाँ पे आप लोगों को कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन दिखेगा एकदम फ्रंट पे। वहाँ पे मैंने यहाँ पे वीडियो चला रखा है, इसे आप लोग देखते रहिए, ठीक है। कस्टमाइज चैनल को ऑप्शन दिखेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है, ठीक है।
जैसे ही आप कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करोगे तो दोस्तों आप लोगों का yt studio थोड़ा सा प्रोसेसर के बाद आपकी क्रोम ब्राउज़र पे फुल तरीके से ओपन हो जाएगा। जो जो वर्क आप yt studio app से कर सकते हो वो वो प्रोसेसर आप yt studio Chrome browser पे भी कर सकते हो, वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से। तो दोस्तों सबसे पहला ऑप्शन आप लोगों को दिख जाएगा डैशबोर्ड का। डैशबोर्ड से क्या पता चलता है दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल पर कोई कॉपीराइट क्लेम आता है, कॉपी कॉपीराइट स्ट्राइक आता है, आपकी यूट्यूब चैनल का दशा बताता है कि मतलब आपके यूट्यूब चैनल पर कितनी तेज़ी से सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, कितनी तेज़ी से घट रहे हैं, कितना आपका व्यूज़ जा रहा है, ये सब डैशबोर्ड पे आप लोगों को सारा इन्फॉर्मेशन फ्रंट पे मिल जाता है। देन दूसरे पे आप जैसे ही क्लिक करोगे, आप अपने YouTube चैनल पर जितना भी वीडियो अपलोड किए रहोगे वो स्टेप बाय स्टेप सारा वहाँ पे शो करेगा। एंड दोस्तों सबसे लास्ट में आएंगे तो आप लोगों को सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा। सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, जो आप लोगों को सेटिंग करना है वो आप कर सकते हो। तो दोस्तों डेस्कटॉप बोर्ड के ऑप्शन पे आना है, वहाँ पे नीचे आप लोगों को एक कलर आपको ऑप्शन दूसरा ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। आप कैसे पता कर सकते हो कि आपके YouTube के वीडियो पर कॉपीराइट क्लेम आया है कि स्ट्राइक आया है, ये सब आप लोग कैसे पता कर सकते हो, चलिए बताते हैं इसके बारे में। दोस्तों डेस्कटॉप बोर्ड के दूसरे वाले ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। ठीक, जैसे ही आप अपने वहाँ पे क्लिक करोगे आप लोगों को ऊपर फिल्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप लोगों को फिल्टर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो वहाँ पे कॉपीराइट क्लेम का ऑप्शन दिखेगा। कॉपीराइट क्लेम को ऑप्शन दिखेगा तो उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। आपकी YouTube के चैनल पर जितने भी कॉपीराइट क्लेम वाला वीडियो होगा, स्ट्राइक वाला वीडियो होगा, वहाँ पे शो कर देगा। दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और एक प्यारा सा comment कर दीजिएगा दोस्तों कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।